शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। हिंगनघाट शहर में तीन corona संक्रमित मरीज पाए जाने के बाद प्रशासन में कल शाम शहर में जनता कर्फ्यू लगा दिया है। शहर में कर्फ्यू के दौरान दवा की दुकान, कृषि प्रतिष्ठान और बैंक आदि सहित दूध की बिक्री शुरू पाई गई थी, लेकिन शहर में अन्य सभी प्रतिष्ठान बंद रहे हैं। हिंगनघाट उपविभागीय बिजली बोर्ड के छह कर्मचारी बिजली मरम्मत कार्य के लिए कोकण के रायगढ़ जिले में गए थे। वहां से लौटे, जिनमें से तीन कर्मचारियों की corona रिपोर्ट सकारात्मक आई तो शहर में खलबली मची। प्रशासन ने तत्काल शहर के संत तुकड़ोजी वार्ड क्षेत्र आदर्श नगर में पिंपलगांव रोड के कुछ क्षेत्र को सील कर दिया। कल जांच के लिए दिए गए 19 नमूनों में से सभी 19 रिपोर्ट निगेटिव बताई गई थी। हालांकि वैद्यकीय अधीक्षक डॉक्टर किशोर चासरकर ने प्रतिनिधि को सूचित किया कि ओरल स्वैब के नमूने ओरल स्वैब के नमूने फिर से जांच किए जाएंगे। आज देर रात तक सभी जांच रिपोर्ट आने की संभावना जताई गई। तो अब शेष कितने रोगी corona संक्रमित निकलेंगे, इस पर जनता और प्रशासन का ध्यान है। प्रतिबंधित क्षेत्र में जहां corona संक्रमित रोगी पाए गए थे, वहां पर गश्त करते हुए स्वास्थ्य कर्मी, पुलिस, नगर पालिका कर्मी ड्यूटी पर थे। बारिश के समय में काम कर रहे थे, लेकिन प्रशासन ने उन्हें टेंट के साथ पीने का पानी भी उपलब्ध नहीं कराया था। आज जनता कर्फ्यू के चलते प्रतिबंधित क्षेत्र में उप विभागीय पुलिस अधिकारी भीमराव टेड़े ने परिस्थितियों का जायजा लिया। INBCN NEWS के लिए हिंगनघाट से रवि एनोरकर की रिपोर्ट।